कि आप ज़मीन उपलब्ध कराइए और अगर केंद्र न बनाए Airport तो फिर ब्लेम कीजिए।
हवाई जहाज यात्रा नहीं कर पाए, ये बिहार सरकार नहीं चाहती है कि यहाँ के गरीब हवाई जहाज पर चलें।
और ये जो लेट जो प्रोसेस हो रहा है, ये लेट प्रोसेस भारतीय जनता पार्टी के लोग और सिविल एविएशन के चक्कर में हो रहा है, उसमें राज्य सरकार की कोई भूमिका ही नहीं है। जहां तक पूर्णिया का सवाल है, पूर्णिया में भी जो लैंड को देना था उसके लिए राज्य सरकार ऑलरेडी एक्सेप्ट कर चुकी है कि हम देंगे।
बिहार विधान परिषद की कार्रवाई के दौरान शाहनवाज हुसैन ने पूर्णिया और भागलपुर में हवाई अड्डा बनाने की मांग उठाई। सवाल उठाते हुए शहनवाज हुसैन ने कहा कि Airport अथॉरिटी ऑफ इंडिया की ओर से कितनी बार बिहार सरकार से जमीन की मांग की गई, लेकिन बिहार सरकार की तरफ से कोई पहल नहीं किया गया।
Airport जो बनते हैं तो लैंड स्टेट गवर्नमेंट देती है और केंद्र सरकार बनाती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बिहार से बहुत प्रेम करते हैं, वो सब जगह Airport बनते हुए देखना चाहते हैं। हमने कहा कि पूर्णिया में इतने दिन से सिर्फ पंद्रह एकड़ ज़मीन और दे दें तो पूर्णिया में एयर तुरंत उड़ान शुरू हो जाएगी। उसी तरह भागलपुर में जो अभी Airport है उस पर अठारह करोड़ रुपया बाउंड्री पर लग रहा है, सिर्फ नेताओं का हेलीकॉप्टर उतरेगा। लेकिन अगर वहाँ पर गौशाला की ज़मीन है और ज़मीन है, अगर ज़मीन दे दें तो भागलपुर में सिल्क सिटी है, वहाँ भी तुरंत Airport का काम शुरू हो जाएगा। इसलिए हमने कहा कि जो आबादी का तनासुब है, आबादी क्या है, जहाँ जितनी आबादी हो उतने एयर कनेक्टिविटी होनी चाहिए, रो, रोड कनेक्टिविटी, रेल कनेक्टिविटी, अब एयर कनेक्टिविटी की ज़रूरत है। बिहार के लोग, गरीब लोग भी जो बाहर काम करते हैं वो भी आना चाहते हैं। तो आप अगर ज़मीन उपलब्ध नहीं कराएंगे तो केंद्र नहीं बनाएगा। तो हमने तो इनको ऑफ़र दिया कि आप हर जगह, हर कमिश्नरी में, यानी अगर केरल में चार करोड़ आबादी है, पाँच Airport है, तो मंत्री जी ने कहा कि नहीं आबादी और घनत्व, अरे भाई खेती करने के लिए थोड़ी हम कह रहे हैं, जहाँ ज़्यादा आबादी होगी वहाँ ज़्यादा एयरलाइन की ज़रूरत होगी, वहाँ ज़्यादा लोग चढ़ेंगे। इसलिए हम कह रहे हैं कि जैसा सम्राट चौधरी जी ने कहा कि आप जहाँ जहाँ ज़मीन उपलब्ध हो सकती है, आज क्योंकि जो कॉलिंग अटेंशन है उसमें समय की कमी रहती है, मैं तो ये कह रहा हूँ कि आखिर बिहार से उड़ान लंदन अमेरिका क्यों नहीं जा सकते लोग, मॉरिशस क्यों नहीं जा सकते? लेकिन इंटरनेशनल फ़्लाइट नहीं है, सिर्फ गया के अंदर है, वो भी बहुत कम फ़्लाइट है। बिहार के लोग दिल्ली कलकत्ता उतरते हैं, फिर फ़्लाइट चेंज करके बिहार आते हैं। तो अगर बिहार को तरक्की करना है या इंडस्ट्री को भी आना है तो उसमें सब लोग पहले देखते हैं कि एयर कनेक्टिविटी कैसी है। तो एयर कनेक्टिविटी मिलना चाहिए। बगल में देवघर का Airport बना है, और कई जगह देखिए, अयोध्या में Airport बन रहा है। Airport बनने से उस पूरे इलाके की तकदीर तस्वीर बदल जाती है। इसलिए हम लोगों ने ये मांग किया था कि आप ज़मीन उपलब्ध कराइए और अगर केंद्र न बनाए Airport तो फिर ब्लेम कीजिए, लेकिन आप ज़मीन ही नहीं उपलब्ध कराएँगे तो Airport कैसे बनेगा।
वहीं सदन से बाहर निकलकर नेता प्रतिपक्ष सम्राट चौधरी ने अपना पक्ष रखा, बिहार सरकार पर लगाया आरोप।
नवाज हुसैन साहब का जो प्रश्न था वो बड़ा स्पष्ट था कि उड़ान में बिहार के लोगों को कमिश्नरी लेवल पर सभी जगह Airport बने, इसकी चिंता सरकार करे। एक लाइन में बिहार सरकार कह सकती थी कि हम ज़मीन उपलब्ध कराएँगे, लेकिन जिस तरह की थोथी दलील माननीय मंत्री जी के द्वारा दिया गया वो स्पष्ट है कि बिहार के गरीबों को हवाई जहाज यात्रा नहीं कर पाए, ये बिहार सरकार नहीं चाहती है कि यहाँ के गरीब हवाई जहाज पर चलें। आज देखिए, देश के प्रधानमंत्री उड़ान योजना के माध्यम से सभी राज्यों में Airport के निर्माण के कार्य हो रहे हैं। जहां पूरे देश में सौ भी नहीं थे, वहां आज डेढ़ सौ से अधिक Airport का निर्माण हो गया। बिहार में हम लोग चिंता करते रहे, हमने याद दिलाया माननीय मंत्री को कि आपने ही जाकर 2016 में समझौता किया था कि बीटा Airport पर एरोप्लेन की व्यवस्था होगी और Airport बनेगा। आज तक ज़मीन उपलब्ध नहीं कराया। पटना जिलाधिकारी से आप रिपोर्ट ले सकते हैं, मात्र 100 एकड़ ज़मीन उपलब्ध कराया गया, जबकि वहाँ अढ़ाई सौ एकड़ की व्यवस्था करने के लिए भारत सरकार ने निर्देशित किया है। उसी तरह रक्सौल में, रक्सौल में भारत सरकार ने पत्र में भेजा, 220 करोड़ रुपया अलॉट किया और कहा कि आप हमको ज़मीन दीजिए, हम ज़मीन का पैसा भी देंगे और Airport वहाँ बनाएंगे। पूर्णिया में इन लोगों ने मात्र 40 एकड़ ज़मीन उपलब्ध कराया, जबकि भारत सरकार एएआई के द्वारा, Airport अथॉरिटी के द्वारा ये कहा गया कि हमको 55 एकड़ उप-, ज़मीन उपलब्ध कराइए। राइट और लेफ्ट का टेक्निकल इशूज़ है, क्योंकि वो डिफेंस का Airport है, तो उसी स्थिति में डिफेंस की सहमति से सारे चीज़ होती है। उसमें भी भारत सरकार सहमत है कि और 15 एकड़ आप ज़मीन दे दीजिए, हम उस पर भी Airport बनाएंगे। लेकिन बिहार की सरकार, नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली सरकार नहीं चाहती है कि बिहार में कोई भी Airport बने जिससे बिहार के गरीब एयर, एरोप्लेन पर चलने का काम करें।
इधर बिहार विधान परिषद में शहनवाज हुसैन के सवाल का जवाब देते हुए वित्त मंत्री विजय चौधरी ने कहा, सरकार ने बावन दशमलव एक आठ एकड़ जमीन का अधिग्रहण किया है, केंद्र को जल्द पोजेशन लेकर अपना काम शुरू करना चाहिए।
देखिए, सरा, सरासर गलत और सरासर जिसको बोल, बोलते हैं कि या तो जानकारी के अभाव में ये लोग कह रहे हैं या फिर ये लोगों को जानबूझ करके विपक्ष की भूमिका। देखिए, विपक्ष की अपनी भूमिका होती है, लेकिन सकारात्मक रूप से राज्य के विकास में जो उनका भूमिका है वो निर्वहन करें और मेरी जो भूमिका है हम निर्वहन करें। 2018 में बेजाप्ता सिविल एविएशन मिनिस्ट्री और बिहार सरकार के साथ बिहटा को लेके एमओयू साइन हुआ। सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ने मांगा कि हमको 108 एकड़ ज़मीन आप दीजिए। राज्य सरकार ने बिहटा के लिए 108 एकड़ ज़मीन अक्वायर करके भारत सरकार को दे दिया कि भाई हम 108 एकड़ ज़मीन देते हैं, और वहाँ पर राज्य सरकार ने कुछ और भी ज़मीन अपने लिए रखा। अब उसके बाद इनका कहना है जब हमारा एमओयू हो गया, हमारा कंसेंट हो गया, उसके बाद फिर से वो बोले कि यहाँ पर और ज़मीन हमको चाहिए, तो वो ज़मीन बार-बार आप एक कंसेंट के बाद जब चेंजेस करते रहिएगा, ऐसा तो नहीं ना है कि आप राज्य सरकार वहाँ पे ज़मीन है, वहाँ पर लोग रह रहे हैं, वहाँ पे फिर विरोध होगा लोगों का, वहाँ पर पूरा हैबिटेशन है, बहुत बड़ा हैबिटेशन वहाँ पर है। तो राज्य सरकार ने कहा कि आपने जो कंसेंट दिया था उस हिसाब से हमने ज़मीन अक्वायर करके आपको दे दिया, आप यहीं पर बनाइए। उसके बाद एक इश्यू हुआ, भाजपा के एक बड़ा नेता उसको कहीं और शिफ्ट कराना चाहते थे कि हम वहाँ जाए, उसके चलते सिविल एविएशन मिनिस्ट्री बार-बार वहाँ पर ज़मीन कह रहे थे कि और दीजिए, नहीं तो हम इसको कहीं और ले जा रहे हैं। राज्य सरकार उस पर फुट डाउन की कि जब आपने मांगा हमसे ज़मीन और हमने ज़मीन अक्वायर कर लिया, हमने पेमेंट कर दिया और उसके बाद ज़मीन आपको हमने हस्तांतरित कर दिया, तो पहले आप वहाँ पर एयरपोर्ट बनाइए बिहटा को लेकर। अब उनका कहना है कि ये 4-5 एकड़ और ज़मीन चाहते हैं वो फ्लाइट की पार्किंग को, के लिए, तो राज्य सरकार एग्री कर रही है कि ठीक है हम वो व्यवस्था करेंगे। बात बिहटा की खत्म हो गई। और ये जो लेट जो प्रोसेस हो रहा है, ये लेट प्रोसेस भारतीय जनता पार्टी के लोग और सिविल एविएशन के चक्कर में हो रहा है, उसमें राज्य सरकार की कोई भूमिका ही नहीं है। जहां तक पूर्णिया का सवाल है, पूर्णिया में भी जो लैंड को देना था उसके लिए राज्य सरकार ऑलरेडी एक्सेप्ट कर चुकी है कि हम देंगे।
बिहार में राजधानी पटना के अलावा कुल दो एयरपोर्ट पहले से हैं, जिनमें गया, दरभंगा है। इसके अलावा भागलपुर और पूर्णिया में एयरपोर्ट निर्माण के सवाल पर केंद्र और राज्य सरकार आमने सामने हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि आरोप प्रत्यारोप के बाद पूर्णिया और भागलपुर वासियों को एयरपोर्ट कब मिलता है। पंजाब केसरी टीवी के लिए पटना से अभिषेक कुमार सिंह की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।